नमस्कार, policenama में आपका स्वागत है। मैं वैभव घाटे। आज हमारे साथ है डॉक्टर ओमेर खान, जो आरफा फिटनेस इंस्टीट्यूशन के प्रेसिडेंट और फाउंडर है और ये ऑर्थोपेडिक फिजोथेरपिस्ट भी है। इनके साथ हम आज बातचीत करेंगे। डॉक्टर ओमेर, आज हमें बताओ कि फिजोथेरपी का मतलब क्या होता है, मतलब उसमें क्या-क्या होता है।
जी, फिजियो फिजोथेरपी जिसे भौतिक उपचार भी कहा जाता है, और फिजोथेरपी एक ऐसा ट्रीटमेंट है जिसमें हम लोग पेशेंट्स को ट्रीट करते हैं without medicine, without any surgery.
मैं आपको पूछना चाहता हूँ कि ये फिजोथेरपी का रोल क्या होता है मेडिकल में?
जी, इसके बहुत अहम रोल है। जैसे ऑर्थोपेडिक में देखा जाए, न्यूरो में देखा जाए, कार्डियो में देखा जाए या पीडियाट्रिक्स में देखा जाए, गायनेक में देखा जाए, तो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल्स है। अब अगर हम लोग कोई टॉपिक्स लेते हैं जैसे ऑर्थो ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट में अगर देखा जाए तो इसमें फिजोथेरपी का इंपॉर्टेंट रोल है आफ्टर फ्रैक्चर और आर्थराइटिक केसेस में भी, और स्पाइन में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, स्पॉन्डिलाइसिस हो गया। अदर देन दैट अगर हम लोग न्यूरो में देखा तो पैरालिसिस, स्ट्रोक में, मल्टीपल स्क्लेरोसिस में, जीबीएस जिसको बोलते हैं, उस सब कंडीशंस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और पीडियाट्रिक्स में देखें तो सेरेब्रल पाल्सी हो गया जिसमें ब्रेन इंजरी होता है, और डिलेड माइलस्टोन जिसमें बच्चों को चलने वगैरह नहीं आता है, प्रॉब्लम वहाँ पे भी होता है, तो उसमें भी फिजियोथेरेपी की वजह से बहुत डिपेंडेंसी रेट कम होता है। सो बेसिकली फिजियोथेरेपी एक ऐसा डिपार्टमेंट है, ऐसा फील्ड है जो लोगों को हेल्प करता है to make them more independent in life.
कि ऑर्थो कंडीशन में जैसे फ्रैक्चर होता है, स्पॉन्डिलोसिस होता है, इसमें फिजोथेरपी का क्या रोल होता है?
जी, पहले तो मैं बता दूं फ्रैक्चर दो तीन टाइप्स के होते हैं, यूनाइटेड फ्रैक्चर, माल यूनाइटेड फ्रैक्चर होता है। तो इसमें कोई भी फ्रैक्चर रहा तो एक तो ऑपरेटिव ऑपरेटिव से ट्रीटमेंट किया जाता है या नॉन ऑपरेटिव। अब ऑपरेटिव में हम लोग जो रहता है उसमें भी हम लोग इमोबिलाइज करते हैं, मतलब उस हिस्से को हम लोग इमोबिलाइज करके रखते हैं, उसको हिलने नहीं देते हैं। उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, कॉम्प्लिकेशन होते हैं, जैसे स्टिफनेस हो गया या स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ रिड्यूस हो जाता है, मसल बल्क रिड्यूस होता है। तो उसमें फिजियोथेरेपी वापस वैसे ही मूवमेंट उनका इंक्रीज़ करते हुए मूवमेंट वापस लेके आता है, स्ट्रेंथ बढ़ाता है, एंड अगेन पहले की तरह हाथ हो जाते हैं या पैर जो जहाँ भी फ्रैक्चर रहेगा। सेकेंड जो है अर्थराइटिस। पहली बात तो मैं बोलना चाहूँगा अर्थराइटिस क्यों होता है। अर्थराइटिस एक तो कहा जाता है कि ओल्ड एज में होता है या फिर कैल्शियम कैल, कैल्शियम की कमी रही उसकी वजह से भी होता है। अर्ली डीजनरेटिव चेंज बोलते हैं उसको।
ओके।
तो अर्ली डीजनरेटिव चेंजेस की वजह उसमें जो प्रॉब्लम होते हैं जैसे दुखना हो गया या या मूँगी आना हो गया, झंझनाहट हो गया, तो उसमें फिजोथेरपी का बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटमेंट है।
हम्म।
जैसे कुछ मशीन्स दिया जाता है, आईएफटी बोलते हैं इसको, टेंस बोलते हैं, उससे सिम्टोमेटिक जो ट्रीटमेंट है वो तो ठीक हो जाता है। लेकिन अगेन जैसे मैंने बोला कि एक वजह जो वीकनेस है, वीकनेस उस जगह की, जैसे सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस हो गया, लंबर स्पॉन्डिलाइटिस हो गया, तो पोस्चर इफेक्ट होता है। पोस्चर आपके नॉर्मल स्पाइन के कर्व बोलते हैं उसे।
ओके।
और नॉर्मल स्पाइन के कर्व जब आपके इफेक्ट होते हैं, जब आपके वीकनेस रहते हैं, या अब्डोमिनल मसल हो गया, शोल्डर मसल हो गया, बैक मसल हो गया, उसकी वीकनेस की वजह से आपके पोस्चर ख़राब होते हैं और बहुत दिन तक वैसा पोस्चर अगर रहा ख़राब तो आपको ये सब प्रॉब्लम होते हैं। और फिजोथेरपिस्ट वही करते हैं, आपकी स्ट्रेंथनिंग करते हैं, आपके पोस्चर सुधारते हैं और आपके सिम्टोमेटिक जो प्रॉब्लम्स है उसको भी पूरा पूरी तरह ठीक करते हैं। दूसरी बात, उसकी उसी की वजह से, वीकनेस की वजह से भी डिस्क बल्ज होता है, जो डिस्क होता है जो जिसको बोलते हैं शॉक एब्जॉर्बेंट, हम स्पाइन के बीच में गादी रहता है, उसका भी आगे पीछे मूवमेंट हो जाना या सरक जाना, उसका भी फिजोथेरपी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है।
हम्म। अच्छा। ओके।
अब तीसरी बात, जैसे आपने बताया अर्थराइटिस, अर्थराइटिस भी उसी वजह से होता है कि सपोर्टिंग स्ट्रक्चर्स जो वीक होते हैं वो उसके वजह से अर्ली डिजेनरेटिव चेंज होते हैं, या कोई इंजरी रहा, प्रॉपर प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं हुआ, तो उसके वजह से भी अर्ली अर्थराइटिस होते हैं।
ओके। तो जो न्यूरो होता है, ये तो होगी ऑर्थो की बात। जो न्यूरो होता है उस कंडीशन में फिजोथेरपी का कैसे इस्तेमाल किया जाता है?
जी अ, पहले तो न्यूरो में तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। हम लोग कंडीशन देखा जाए तो स्ट्रोक जिसे पैरालिसिस कहते हैं, हेमीपरेसिस जो एक साइड वीकनेस होता है, क्वाड्रिप्लेजिया जिसमें चारों हाथ पैर सब वीक हो जाते हैं, इसमें फिजियोथेरेपी का बहुत ही अहम रोल है। एंड वहाँ पे आप देखा जाए तो कोई भी पेशेंट पैरालिसिस का हो गया तो वो बेड रिटर्न हो जाता है, उसका हलचल नहीं होती है, उसके ताकत कम हो जाते हैं, बेड पे भी बहुत कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, मसल वेस्टिंग होता है, वीकनेस होता है, स्टिफनेस होता है, बेड सोर होते हैं।
हम्म।
तो पेशेंट को एजुकेट करके उसका बहुत सारी ऐसी ट्रीटमेंट है फिजियोथेरेपी की जिससे वो बैक टू नॉर्मल लाइफ आ सकते हैं और उनके स्ट्रेंथनिंग के साथ स्ट्रेंथनिंग के साथ नॉर्मल मूवमेंट और रेंज मेंटेन करने के साथ साथ उनको बहुत सारे ऐसे एक्सरसाइजेस देते हैं जो पहले के तरह उनको करने में काफ़ी कारगर होता है, मदद करता है।
ओके। जो स्ट्रोक की समस्या आजकल बढ़ती जा रही है तो उसके बारे में क्या बताएंगे? मतलब ये ऐसा कोई पेशेंट होगा जो हमारे सामने कभी-कभी उसे स्ट्रोक आता है तो उसे जैसे बाकी लोग होते हैं उन्हें कैसे हैंडल करना चाहिए?
जी, पहले तो ब्लड पैरालिसिस होने का ये वजह है कि ब्रेन में खून का कम सप्लाई और दूसरा ब्लड प्रेशर ब्लड प्रेशर की वजह से कभी कोई नर्व्स में इंजरी हो गई, एक तो ब्लड सप्लाई कम रहा तो भी ब्रेन इंजरी होता है, ब्लड सप्लाई ज़्यादा रहा तो वेसल जो नसें होती है वो फट जाती है, उसी उसकी वजह से पूरा ब्लड स्प्रेन ये हो जाता है, फैल जाता है ब्रेन। तो वहाँ पे जिस हिस्से को वो इफ़ेक्ट करता है वहाँ पे प्रॉब्लम, वहाँ का हिस्सा काम करना बंद कर देता है। तो हमें प्रिकॉशंस के तौर पे, प्रिकॉशन के तौर पे मेडिसी मेडिकेशन चालू रखना चाहिए। और मेन बात ये सब हो, हो, ना होने की वजह है एडिक्शंस होते हैं, प्रॉपर स्लीप टाइम पे, पे स्लीप ना हो, उस वो सब की वजह से होता है।
अच्छा, जो पेडियाट्रिक होता है उस उस कंडीशन में फिजोथेरपी बहुत इम्पोर्टेंट माना जाता है, तो उसके बारे में क्या बताएंगे?
जी, पीडियाट्रिक्स में देखा जाए बहुत सारी ऐसी कंडीशन होती है जिसमें ग्रोथ जो है बच्चे की ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ चलना नहीं या प्रॉपर बैठना नहीं, कंट्रोल नहीं होता है सिटिंग पोस्चर में या स्टैंडिंग पोस्चर में। तो अगेन कुछ बच्चों का तो वो लेट होता है, जैसे देखा जाए तो एक साल पे या चौदह महीने पे चल लीजिए, कुछ बच्चे दो दो साल नहीं चलते हैं, just because of brain development उनका प्रॉपर नहीं है, या फिर पैदाइश के वक्त बच्चे के कुछ ब्रेन इंजरी हो गई, जो हिस्सा का इंजरी होती है, जैसे कुछ हिस्से में ब्रेन की इंजरी में जहाँ पे होता है ऐसा एरिया वो डिस्ट्रीब्यूटेड है कि ये हिस्सा सर सर हाथ कंट्रोल करेगा, ये पैर कंट्रोल करेगा, ये स्पीच कंट्रोल करेगा और ये आपका मोमेंट कंट्रोल करेगा। तो जो हिस्से पे इंजरी होती है वहाँ का कंट्रोल चले जाता है, या फिर अगर अगर चले भी जाता है तो हम लोग फिजियोथेरेपी के थ्रू उसको हम लोग वापस रिगेन करते हैं, इंडिपेंडेंट लोगों को बनाते हैं बहुत। और जैसे अभी देखा जाए पीडियाट एक एक उसमें से कंडीशन है जिसको बोलते हैं सेरेब्रल पाल्सी, जो पैदाइश के वक्त होता है। तो बहुत सारे ऐसे केसेस रहते हैं सेरेब्रल पाल्सी जिसको बोलते हैं, आ, उसमें फिजोथेरेपी का कंटिन्यूस ट्रीटमेंट चालू है लोगों का और बहुत इम्प्रूवमेंट है।
जो एबनॉर्मल चाइल्ड्स होते हैं उनके लिए फिजोथेरपी कितना प्रभावशाली हो सकता सकता है?
बिल्कुल, जैसे देखा जाए काफ़ी दिनों तक ट्रीटमेंट लेना पड़ता है, बट अगेन जैसे मैंने बताया मेडिकेशन नहीं है वहाँ पे, सर्जरी नहीं लगती वहाँ पे, तो एक बिना दिक्कत के, बिना कोई प्रॉब्लम के बच्चे को डेली रिहैब सेंटर लाएंगे या फिजोथेरेपी सेंटर लाएंगे तो उनका डेली एक्सरसाइज करवाने के, और बहुत सारी ऐसे रिसर्चेस भी है, बहुत सारे ऐसे केसेस भी हैं जिसे हमने देखे हैं बच्चा बच्चा पूरा रिकवर हुआ है, बैठता नहीं है तो बैठने लगता है, या या गर्दन कंट्रोल नहीं है तो वो भी होता है। और और हम लोग उसके साथ में इनकॉर्पोरेट करते हैं, ऑर्थोसिस बोलते हैं, प्रोस्थेसिस बोलते हैं, जो आर्टिफिशियल चीज़ें भी लगा के हम लोग उनको इंडिपेंडेंट बनाते हैं।
डॉक्टर ओमेर खान, आपने आपको मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा कि आपने हमारे दर्शकों को फिजोथेरपी के बारे में जानकारी दी। धन्यवाद।
ओके, शुक्रिया, thank you.